उन्हें डिलिवरी के केवल डेड़ महीने बाद ही रुबिना डिलेख ने बिकनी पहन कर दिखाया है अपने हुसन का जादू जी हाँ, डेड़ महीने पहले रुबिना डिलेख ने यानि की टीवी के किर्नर भहू ने अपने दोनों जुडवा बच्चों को जनम दिया और उसके बाद से ही वो अपने फिटनेस और खुबसूरती पर पूरा ध्यान दे रही थी जिसका सबूत अब उनकी लेटस तस्वीरे दे रही है जिसमें उन्होंने बिकनी पहनी है और स्वीमिंग पूल के अंदर वो अपनी होटनेस का जल्वा बिखे रही है तो जलिए कर आया एक खास रिपोर्ट जिसमें आपको दिखाएंगे कि रुबिन अदिलेक ने अपने होटनेस का ज्वादू तो चला दिया है लेकिन लगता है उनकी फैंस को उनका ये अंदास थोड़ा कम पसंदा रहा है वह आखिर उन्हें ट्रोलर्स जम कर ट्रोल जो कर रही है र है आखिर अपनी जर्वा बेटियों के जनम के केवल तेर महीने बाद ही रुबिना ने मोनोकनी ड्रेस पहन कर अपना होट फोटो शूट जो कर वाया है और इस नजारे को देखने के बाद रुबिना के फांस ने उनकी तारीफों के पुल बांधने भी शुरू कर दिये हैं लेकिन कुछ सोचल मीडिया यूजर्स हैसे भी हैं जो रुबिना के इस अंदाज को लेकर उन्हें ट्रोल भी कर रही हैं दरसल हाल ही में टीवी की किन्नर पहू ने अपने वेकेशन की कई फोटो सा जहकी हैं जिसमें वो स्वेमिंग पूल में अपनी होटनेस का जलबा बि शेट्स के साथ अपना नो मेकप लुक बिखाया और साथ ही सॉफ्ट लिप टेंट और हाई बन ने उनके ओवर ओल लुक को कम्प्लीट किया और जैसे यह फोटो सोचल मीडिया पर आई तो यह जम कर वारल हो रही है तो वहीं रुबिना की इन तस्वीरों पर यूजर्स की बाकी रह गया था एक और ने लिखा बलकुल अच्छी नहीं लग रही है रुबिना इसी तरह के कोई कॉमेंट्स लगतार आक्ट्रस के इन फोटोस पर आ रही है आपको बता दे कि इससे पहले रुबिना ने अपनी कई फोटोस और विडियो शेयर की थी जिसमें आक्ट्र दिलेक ने पिछले साल 2023 में 27 नवंबर को जुर्वा बेटी एदा और जीवा को वेलकम किया था हालकि ये एक्ट्रस की प्रेगनेंसी लंबे समय तक चर्चाओं में बनी रही थी रुबिना ने अपनी दोनों लेटिल प्रिंसस के जुनम के एक महिने बाद ही अपनी वीडियोज शेर कर रही है बिलर रिपोर्ट एट्वनिफोर झाल